My dear students, मैं आपका Ravi Sir. बच्चों, हम स्वागत किया करते हैं अपने Ravi institute chemistry and biology channel पर। देखिए, आज हम ट्वेल्थ की chemistry में एक चैप्टर है आपके यहाँ d.block के तत्व। उसी d.block के तत्व का कुछ आज आपको हम क्या करने चल रहे हैं, ल-, अति लघुत्तरीय क्वेश्चन सॉल्व कराने जा रहे हैं। इसे आप बढ़िया तरीके से देखें और एक इसकी नोट्स बनाएं और प्रयास ये किया करें कि पूरा वीडियो को देखेंगे तो एक बार में आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। और अब वीडियो के अंत में हम आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी देंगे, तो ध्यान दीजिएगा बबुआ। सबसे पहला क्वेश्चन है, संक्रमण धातु मिश्र धातु बना, मिश्र धातु क्यों बनाती है? हमारा प्रयास ये होगा कि जल्दी जल्दी हम कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन हल करने का प्रयास करें। संक्रमण धातु, सबसे पहली चीज़ संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? d.block के तत्वों को संक्रमण तत्व कहते हैं। ये बहुत एक नॉर्मल चीज़ है। d.block के तत्वों को हम लोग क्या कहते हैं? संक्रमण तत्व कहते हैं। और उसमें यह भी एक चीज़ आपसे हम क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ध्यान दीजिएगा कि वही d.block के तत्व संक्रमण तत्व कहलाते हैं जिनमें वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। ये मत सोच लीजिएगा कि सभी d.block के तत्व संक्रमण तत्व होते हैं। अभी जैसे जिंक होता है, उसका अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हो तो उसके बाह्यतम कोश में क्या होता है, डी टेन होता है, तो वो संक्रमण तत्व नहीं माना जाता है परिभाषिक तौर पे। तो संक्रमण तत्व जो होते हैं ये मिश्र धातु क्यों बनाते हैं, इसका जवाब आप लोगों के सामने देखिए है। संक्रमण धातुओं की परमाणु त्रिज्या लगभग समान होने के कारण क्या होता है, ये धातु बना लेती हैं, मिश्र धातु बना लेती हैं। ध्यान दीजिए, तो जो संक्रमण तत्व होते हैं इनकी जो त्रिज्याएं होती हैं, क्योंकि त्रिज्या जो होती है वो वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पे घटती है, और यहाँ पे क्या हुआ करता है भैया, जो वर्ग होता है वो तो एक ही रहता है, आवर्त जो होता है आवर्त में ही पहले चले जाते हैं और वर्ग वही रहता है आपका, ध्यान दीजिए। तो इसके कारण क्या हुआ करता है, इनकी जो त्रिज्याएं होती हैं वो लगभग समान होती हैं, और समान होने के कारण ये सब क्या कर लेती हैं, मिश्र धातुएं बना लेती हैं। अगला जो दो तीन क्वेश्चन हल कराएंगे, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वो कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछा भी गया है, ये भी ध्यान दीजिएगा। और जितने भी क्वेश्चन हम हल करा रहे हैं इसे आप एक जगह पे लिखें और नोट्स बनाएं और एक बार दोबारा रिवाइज कर लेंगे तो विधिवत तरीके से तैयार रहेगा। और अगर आप लोगों को अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक किया करिए और शेयर किया करिए अपने फ्रेंड्स के बीच में। अभी आपको लोग जानते हो जो बच्चे घर बैठे हैं सही से पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, और अगर वो सही से ऑनलाइन के माध्यम से अगर पढ़ ले रहे हैं कुछ तो उनकी भी कुछ हेल्प हो जाएगी। तो आप लोग ये काम ज़रूर करें भैया। यफी और कॉपर की दो मिश्र धातुओं का क्या करना है, आपको नाम लिखना है। तो यफी जो होता है इसको क्रोमियम स्टील और मैंगनीज स्टील, आप लोग जानते हो आयरन से ही क्या बनाया जाता है, स्टील जो होता है, जिसका उपयोग आजकल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। तो एक क्रोमियम स्टील और एक मैग्नीशियम स्टील जो होती है ये आयरन की दो मिश्र धातुएं हैं। और कॉपर की जो होती हैं एक मुद्रा धातु होती है, एक पीतल। मुद्रा धातु जिससे आप लोग जानते हो कॉइन्स बनाए जाते हैं, और पीतल तो मंदिरों में जो हुआ करता है जानते ही आप लोग क्या बजाया जाता है, पीतल के ही मंदिरों में बड़े-बड़े क्या लगे होते हैं, जो बेल लगी होती हैं, घंटे जिसको कहते हो बजाने के लिए आप लोग जानते हो, तो वो सब इसी के उपयोग होते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। अगर आप लोगों को आता है तो आप लोग तुरंत वीडियो को रोकें और हल करके इस क्वेश्चन का हमें जवाब भेजें, तब आप लोग आंसर देखें। हम आपको बता रहे हैं, अगर आपको आ रहा है तो आप इस वीडियो को रोक दीजिए, यहीं स्किप रोक लीजिए और रोक करके हल कर लीजिए और जवाब दीजिए हमें। सी यू प्लस टू तथा सी यू प्लस में कौन अधिक अस्थाई है? बहुत ग्रेट का क्वेश्चन है, नंबर एक कंटास क्वेश्चन है। सी यू प्लस टू तथा सी यू प्लस वन में कौन आयन अधिक अस्थाई है? तो इसका आपको पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना पड़ेगा। सी यू प्लस टू का करोगे तो कॉपर का होता है three D ten four S two four S one होता है, क्योंकि इनर्ट है आपका ये, और सी यू प्लस वन है। तो अब जब सी यू प्लस टू का करोगे तो एक इलेक्ट्रॉन तो यस का निकलेगा, एक इलेक्ट्रॉन डी का भी निकल जाएगा। तो इसके बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आ जाएगा थ्री डी नाइन। और copper C U plus one अगर होगा तो इसमें केवल यस का ही इलेक्ट्रॉन जाएगा, इसके में थ्री डी टेन रह जाएगा। मतलब सी यू प्लस टू के बाह्यतम कोश में थ्री डी नाइन मिल गया और सी यू प्लस के थ्री डी टेन। आप समझ में आया? तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, सी यू जो टेन है, डी टेन है, मतलब कि जो पूर्ण पूरित कोश होते हैं और अर्धपूरित कोश होते हैं, ध्यान दीजिएगा, आनंद विभव वाले टॉपिक में भी बताया था आपको, जो पूर्ण पूरित कोश होते हैं और जो अर्धपूरित कोश होते हैं वो ज़्यादा अस्थायी होते हैं। तो सी यू प्लस टू में थ्री डी नाइन है, ना तो वो पूर्ण पूरित है ना तो अर्धपूरित है, इसीलिए वो कम अस्थायी है। लेकिन सी यू प्लस वन में थ्री डी टेन है और वो क्या है, पूर्ण पूरित है, इसलिए अस्थायी है। ये देखिए सी यू प्लस वन जो होता है ये अधिक आयन अस्थायी होता है। थोड़ा इसमें मिस्टेक किया था, उसको हमको सही, हमने सही किया था। आप नीचे देखिए वही हाल इसमें भी है। एफ ई प्लस टू की तुलना में F E plus three ion अधिक अस्थायी है, क्यों? ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। एफ ई प्लस टू की तुलना में एफ ई प्लस थ्री आयन को अधिक अस्थायी माना गया, वही पूरा जवाब है। एफ ई प्लस टू का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करोगे, पहले एफ ई का करिए three D six four S two, अब प्लस टू का मतलब क्या है, दो इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे तो थ्री डी सिक्स बचेगा। प्लस थ्री का मतलब क्या है कि दो इलेक्ट्रॉन तो यस का जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन डी का भी जाएगा, तो इसमें थ्री डी फाइव होगा। एफ ई प्लस थ्री में थ्री डी फाइव होगा और एफ ई प्लस टू में कितना आएगा, थ्री डी आपका सिक्स आएगा। तो एफ ई प्लस थ्री में जो डी फाइव है वो अर्धपूरित है। देखिए जवाब यहीं से हम दे दे रहे हैं, इसीलिए वो अधिक अस्थायी है। ऊपर वाले क्वेश्चन से एकदम नीचे वाले का जवाब मिल रहा है बाबू। तो यहाँ से देखिए एफ ई प्लस थ्री में डी कक्षों की उपस्थिति के कारण अर्धपूरित, वही जन हमने कहा था अभी, डी फाइव जो है वो अर्धपूरित के कारण क्या होता है, ये अधिक अस्थायी माना जाता है। अब एफ ई प्लस थ्री में देख लीजिए थ्री डी फाइव आपको देखने को मिल रहा है और एफ ई प्लस टू में थ्री डी सिक्स देखने को मिल रहा है। बतिये समझ में आई बबुआ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हल करा रहा हूँ, जान लीजिएगा।
और किस प्रकार के आयन अधिक अस्थायी माने जाते हैं। जो क्वेश्चन अभी हमने हल कराया उसी क्वेश्चन का जवाब है, ये जान लीजिए। और बढ़िया समझ में आ रहा हो तो इसको चैनल पे नए नए हो तो सब्सक्राइब करिए, ताकि जैसे हम वीडियो यहाँ से डालें तुरंत ही आपको एकदम बढ़िया से नोटिफिकेशन मिले और आप तैयारी करें। और आपका सफ़र हमारा सफ़र टारगेट मिशन 2021 बोर्ड परीक्षा है, ये जान लीजिएगा। तो किस प्रकार के आयन अधिक अस्थायी माने जाते हैं, वैसे भी आप जानते हो अब की बार बच्चे ज़्यादा क्लास नहीं कर पाए हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो लोग अगर किसी भी माध्यम से अगर पढ़ाई कर लेने हो, हो गया एक भी क्वेश्चन दो भी क्वेश्चन अगर आप सही तरीके से पढ़ते रहेंगे हमेशा तो तैयारी रहेगी। जिन आयनों में पूर्ण भरे मतलब पूर्ण रूपेण भरे होते हैं, जैसे डी टेन है, या अर्धपूरित जैसे डी फाइव है, डी में पूरा दस भरा जाता है तो पूर्ण पूरी डी टेन हो जाएगा, अर्धपूरित डी फाइव हो जाएगा। कक्षक होते हैं वे जो होते हैं अधिक अस्थाई क्या हुआ करते हैं, माने जाते हैं। तो ये जान लीजिए आपके लिए इम्पोर्टेंट कहते हैं कि मतलब फार्मूले थे। और आपके लिए जो इन्फॉर्मेशन थी, इस इन्फॉर्मेशन ये है बबुआ कि आप लोगों की जो बोर्ड की प्रैक्टिकल होने वाले हैं, वो प्रैक्टिकल की परीक्षाएँ जो हैं, अभी तक जो समाचार देखने को मिल रहा है कि वो आपकी जनवरी माह में क्या की जाएंगी प्रैक्टिकल की परीक्षाएं। और आपके जो बोर्ड के पेपर के हर बार क्या होता था कि यूपी बोर्ड जो होता था अपना वो टाइम टेबल हमेशा जुलाई में, अगली बार जुलाई के ही सत पहली जुलाई को ही टाइम टेबल आ गया था कि आपका बोर्ड पेपर कब होगा। और अब की बार इस महामारी के कारण आप विद्यालय देख रहे थे ही नहीं खुल पा रहे थे सही तरीके से, तो आपके टाइम टेबल भी नहीं आ पाए, बच्चों को बहुत कठिनाइयों के साथ पढ़ना पड़ रहा है, जान लीजिए भैया। तो इसके लिए आप जान लीजिए कि दिसंबर तक आप लोगों को ये कंफर्म करा दिया जाएगा कि आपका बोर्ड परीक्षा कब होगी और किस माह में होगी। जो माननीय आपके शिक्षा मंत्री जी हैं उन्होंने बैठक की, तो उसमें बताया कि हम लोग दिसंबर तक ये चीज़ क्लियर कर लेंगे कि हम लोगों की बोर्ड परीक्षाएं कब होगी। और जो बच्चे सोच रहे हैं कि अभी बोर्ड परीक्षा हमारी नहीं होगी, तो आप जान लीजिए इस फिराक में मत बैठिए। आपका टारगेट होना चाहिए हमेशा कि हम फरवरी तक एकदम अपने आप को ऑलरेडी बोर्ड परीक्षा के लिए तैयार रखें, ताकि मान लीजिए अगर परीक्षाएं एक महीने उधर जाती भी हैं तो हम रिवीजन करेंगे। अभी देखिए सी पी एम टी का जो बच्चा टॉपर था, जब कोरोना के कारण नीट की परीक्षा जब आपकी बैक गई तो जान लीजिए सारे बच्चे कोरोना के कारण घर आके थोड़ा डिस्टर्ब हो गए, लेकिन वो बच्चा वहीं पे पढ़ा और पढ़ करके देखिए उसने इतिहास रच दिया कि 720 नंबर में 720 पूरा नंबर प्राप्त कर लिया। सोचिए पूरी इंटरमीडिएट की फिजिक्स ग्यारहवीं बारहवीं की दसवीं नौवीं की पूरा नाइन टू ट्वेल्थ होता है सिविल, फिजिक्स पूरी पूरी chemistry, पूरी biology, किस तरीके से उस बच्चे ने मेहनत किया होगा बाबू। वो भी एक स्टूडेंट ही था, उसने कितना अथक प्रयास किया था। तो आप सब लोग भी इसी प्रयास में रहिए कि हमारा टारगेट फरवरी होना चाहिए। फरवरी तक हम सभी कोर्स को कवर कर लें विधिवत तरीके से, और ताकि जब हमारा एग्ज़ाम आए तो हम अगर अगर टाइम भी मिल जाता है तो हमको रिवीजन करने का टाइम मिल जाएगा। आप इस सोच में मत रहिए कि हमारी परीक्षा भी लेट जाएगी तब हम पढ़ाई करेंगे, नहीं, आप अभी काउंट कर लीजिएगा तो एक दिन में एक चैप्टर भी नहीं बैठेगा आपका। भाई दिसंबर जनवरी फरवरी, अगर आप दिसंबर जनवरी साठ दिन ये हुआ उसमें भी तो बहुत कम टाइम है आपके पास। इन सब चीज़ों को ध्यान दीजिए सब लोग। और जितना भी हमने देखिए सेकंड पेपर आपको chemistry का लगभग पूरा पढ़ा दिया, पर डे हम वीडियो एक आध दो कहीं ना कहीं करके, बाबू अब बोर्ड के सामने जाने का टाइम उतना अच्छा मिल नहीं पाता, लेकिन हम तब भी प्रयास करते हैं कि जो बच्चे चैनल पर जुड़े हुए हैं उन्हें हम पर डे कुछ ना कुछ शिक्षित करते रहें। अगर हम इस तरीके से आप सबके बारे में कुछ सोच रहे हैं तो आप सब भी ये प्रयास किया करिए कि जो हम आपको डायरेक्शन दें, दो दिशा निर्देश दें, उसे आप सब लोग थोड़ा ग्रहण किया करें, जिससे आपका भी भविष्य उज्जवल होगा और जो आपके माता-पिता के जो सपने हैं, जो ड्रीम है, वो आपका पूरा होगा। हर माँ-बाप चाहते हैं कि हमारा बच्चा बहुत आगे जाए। और रात्रि में अभी आप लोग एक निर्धारित टाइम टेबल बना लीजिए, सुबह शाम पर सब्जेक्ट को पर डे टाइम दीजिए, पर डे दीजिए बबुआ। और एक दो तीन दिन चार दिन आप बढ़िया सब बैठिए, प्रयास कीजिए, एक गोल डिसाइड कीजिए, तब पढ़ाई का मज़ा आएगा। और आपने बहुत आराम किया, छः सात महीने आप जब घर बैठे थे तो आपको लग रहा था कि स्कूल खुल जाए तो कितना अच्छा है, काश स्कूल खुल जाए, हम स्कूल जाएं, कितना अच्छा होगा। और जो बच्चे भी स्कूल आ भी रहे हैं किसी तरीके से, जो तो अभी जा ही नहीं पा रहे हैं, वो कैसे पढ़ाई करते होंगे। तो ये कर्तव्य आप सबका भी है कि आप अपने फ्रेंड्स के बीच में इन सब चीज़ों को बताएं, ताकि हमारा भी उत्साह बढ़े और हम भी कुछ आगे आप लोगों के लिए करने का और अच्छा प्रयास करें। अभी एक छोटा सा हमारा प्रयास है, हो सकता है अगर ऐसे ही आप सब लोगों का साथ रहा तो इसको हम और आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। मिलेंगे एक नए वीडियो में। अगर हमारा परामर्श आप सबको अच्छा लगा होगा तो कमेंट ज़रूर करिएगा और आप लोग वीडियो को शेयर करें ताकि और बच्चों को भी लाभ वहाँ मिले। मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहो, मस्त रहो।